नमस्ते बच्चों, मैं अनुपमा। आज हम नौवीं कक्षा में शब्द और पद, उनके प्रकार, उसका अध्ययन करेंगे। तो बच्चों, आपने बचपन में सीखा है कि वर्ण से शब्द कैसे बनाते हैं, ठीक है? तो मैंने आपके लिए यहाँ पर हम एक छोटा सा खेल भी खेलेंगे और फिर हम सीखेंगे, ठीक है? तो आप यहाँ पर देख रहे हो, आपके सामने मैंने यहाँ पर वर्णमाला के कुछ वर्णों को लिया है। तो बचपन में आपने अ, आ, ई पूरी वर्णमाला पढ़ी है, बारह खड़ी पढ़ी है। तो उसके आधार पर मैंने कुछ यहाँ पर बारह खड़ी के कुछ शब्द कुछ अक्षर लिए हैं और वर्णमाला के कुछ अक्षरों को लिया है। तो अब हम क्या करते हैं, यहाँ पर और यहाँ पर आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ वर्ण है तो यहाँ पर कुछ चित्र दिखाई दे रहे हैं, ठीक है? तो इन चित्रों को देखकर आपको इसमें से, इनमें से आपको क्या करना है, शब्द बनाना है, ठीक है? तो हम शुरू करें। ये क्या दिखाई दे रहा है, क्या दिखाई दे रहा है? ये पीले रंग का है और आम के आकार का है, मतलब ये है आम, ठीक है? ये क्या है? लाल रंग का गाजर। और ये जो दिखाई दे रहा है वह है फूलों की माला है, इसलिए वह माला, मछली, बादाम, वृक्ष, ठीक है? तो ये सभी चित्र आपने बचपन में पढ़े हैं। हमने बनाया कैसे? इन अलग-अलग वर्णों से बनाया, ठीक है? तो हमने यहाँ पर इसे अब हम बनाते हैं। यहाँ पर हमने ये आ और इस म को लेकर हमने यहाँ पर बनाया आम। फिर यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर हमने लिया, हाँ ये रहा गा और च र, तो हमने यहाँ पर लिया, हमने वर्णों के वर्णों के समूह से हमने क्या बनाया, शब्द। ये क्या है, यहाँ पर है मा और यहाँ पर है ला, हमने यहाँ पर बनाया माला। फिर यहाँ पर हमने बनाया ये म, छ और ली, तो हमने यहाँ पर लिखा मछली। फिर हमने यहाँ पर लिया बा, फिर इसमें आपको दा कहाँ दिखाई दे रहा है, ये रहा, और म ये रहा, तो हमने यहाँ पर बनाया बादाम।
और ये क्या है? यहाँ पर हमने लिया व्री, उसके बाद ये लिया हमने अक्षर, ठीक है, वृक्ष। तो अब हमने क्या किया, यहाँ पर अलग-अलग वर्णों के समूह से, वर्णों के समूह से हमने क्या बनाया, शब्द बनाया, ठीक है। और आपको ये ध्यान में रखना है, हम अगर आम को म आ लिखते, मतलब वर्णों के सार्थक समूह, मतलब अगर हमने इसे वर्णों में म और आ लिखा होता तो क्या ये, इससे आप समझ पाते कि इसे क्या कहते हैं? क्या इसे समझ पाते हैं कि इसे क्या कहते हैं? नहीं ना। तो ये आपको ध्यान में रखना है कि वर्णों का जो भी समूह आप बनाओगे वो सार्थक होना चाहिए, उसका अर्थ होना चाहिए। अगर हम इस प्रकार से किसी भी वर्ण को कहीं भी रखें तो क्या होगा, फिर तो हम कभी भी किसी भाषा को बना ही नहीं पाएंगे। तो आगे आने वाली पीढ़ी क्या करेगी? इसलिए बहुत ज़रूरी है कि जो शब्द जिस वस्तु या जिस फल या जिसके लिए भी जिस शब्द का निश्चित रूप से जो शब्द बनाया गया है उसके लिए आप उसका ही प्रयोग करोगे। तो इसलिए मैं कोई नया शब्द नहीं बनाऊंगी म और आ। यहाँ पर इसके लिए क्या कहा जाता है इस चित्र के लिए, ये एक फल है आम। तो आपको ध्यान में रखना है वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है, ठीक है। और ये जो शब्द होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं। आपने देखा ये शब्द स्वतंत्र है, आप स्वतंत्रता से यह आप इसे कहीं भी रख सकते हो, ठीक है। और आपको समझ में आ गया कि शब्द किसे कहते हैं? शब्द वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है, वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है, ठीक है। अब आगे हम देखते हैं, मैंने आप लोग के लिए यहाँ पर कुछ पिक्चर बनाए हैं, यहाँ पे चिपकाए हैं। और अब आपको क्या करना है, यहाँ पर जो चित्र दिया गया है उसे इन वाक्यों से आपको मिलान करना है। जैसे आप जोड़े मिलाइए बनाते हो वैसे ही आपको मिलान करना है, ठीक है। तो अब आपको दिखाई दे रहा है कि ये लड़की जो है वो क्या कर रही है, ये जो लड़की है वो किताब पढ़ रही है, पुस्तक पढ़ रही है। तो हम देखते हैं इसमें से कि इसमें कहाँ पर ऐसा वाक्य है। तो बच्चे विद्यालय जा रहे हैं, हाथ है रहा था धो बच्चे, बच्चे फुटबॉल, और फिर आ, फिर कहाँ पर है इसका, पढ़ लड़की है रही, लड़की पढ़ रही है।
पढ़ लड़की, यहाँ पर दिया है, पढ़ लड़की है रही, लड़की पढ़ रही है। अरे और ये दोनों पर तीन तीन नंबर लिखे हुए मतलब? तो आपको ये ध्यान में रखना है कि अगर मैंने ऐसा कहा होता, पढ़ लड़की है रही तो सामने वाले व्यक्ति को समझ में नहीं आएगा कि हम किस तरीके से और कौन सा भाव प्रस्तुत करना चाहते हैं। तो किसी भी शब्द को हम कहीं भी किसी भी स्थान पर नहीं रख सकते। लड़की पढ़ रही है तो यहाँ पर हमने क्या किया? लड़की क्या है? संज्ञा है, पढ़ रही है, क्या है? क्रिया है। तो क्रिया को हम बाद में लिखते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है, अब हमने इस वाक्य को कैसे बनाया? व्याकरण के नियमों के आधार पर बनाया। व्याकरण के नियमों के आधार पर हमने यहाँ पर बनाया, लड़की पढ़ रही है। तो ये वाक्य क्या हो गया? ये वाक्य हो गया गलत। तो इस वाक्य को हम छिपा देते हैं। नहीं तो बच्चे भी इसी तरीके से पढ़ेंगे तो फिर तो उन्हें कभी भी कुछ भी नहीं आएगा। फिर यहाँ पर क्या हो रहा है? बच्चा, बच्चे क्या कर रहे हैं? बच्चे स्कूल जा रहे हैं, बच्चे विद्यालय जा रहे हैं। तो यहाँ भी है, बच्चे विद्यालय जा रहे हैं, जा रहे हैं बच्चे रहे विद्यालय। तो अगर इस तरीके से ही अगर वाक्य लिखा जाए तो क्या होगा? समझ में नहीं आएगा कि वह श्रोता जो है वह कौन से वक्ता जो है वह कौन से वाक्य को बताना चाहता है, कौन से भाव प्रस्तुत करना चाहता है और श्रोता को समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए ये ध्यान में रखना है कि व्याकरण के नियमों के आधार पर आपको शब्द को सही स्थान पर रखना है और यही पद की मांग है, तो ध्यान में रखिए। उसके बाद पद के बारे में हम बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले ज़रूरी है कि वाक्य बनाना हम सीख जाएं। फिर ये बच्चा क्या कर रहा है? ये साबुन और पानी से हाथ धो रहा है, ठीक है। तो इसके लिए हमने क्या रहा? हाथ है रहा, धो बच्चे। अरे बच्चा हाथ धो रहा है, तो अब यहाँ पर हम किसे छिपाएंगे? इसे, क्योंकि ये जो है वो गलत वाक्य है, इससे हम समझ नहीं पा रहे थे कि वो क्या कर रहा है। उसके बाद है यहाँ पर कि बच्चे क्या कर रहे हैं? खेल रहे हैं। क्या खेल रहे हैं? फुटबॉल खेल रहे हैं। तो बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, फुटबॉल है बच्चे, रहे खेल। अगर इस तरीके से मैं शब्द को कहीं भी किसी भी स्थान पर रखूं तो क्या होगा? सामने वाले व्यक्ति को समझ में नहीं आएगा। तो इसलिए ये जो भी हमारी गलतियां थी उसे हम पहले छिपाते हैं। अब ध्यान दीजिए कि बच्चे विद्यालय जा रहे हैं, बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं, तो लड़की पढ़ रही है, बच्चे विद्यालय जा रहे हैं, बच्चा हाथ धो रहा है और बच्चे फुटबॉल खेल रहे हैं। इसके आधार पर हमने मिलान कर दिया। तो अब आपको ध्यान में रखना है कि शब्द तो हमने पढ़ा, लेकिन पद क्या होता है? शब्द याद रखिए, वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है और पद जब कोई भी शब्द व्याकरण के नियमों के अनुसार वाक्य में प्रयुक्त हो जाता है, तब वे पद बन जाता है। अब यहाँ पर हमने यहाँ पर क्या लिया? बच्चे। तो आपको ये ध्यान में रखना है, बच्चे को अगर मैंने इस तरीके से लिखा बच्चे, तो ये क्या है? एक स्वतंत्र शब्द है। लेकिन जब मैंने इसका प्रयोग वाक्य में व्याकरण के नियमों के आधार पर किया, तब ये बन जाता है पद। तो बच्चे क्या हो जाएंगे? संज्ञा पद। बच्चा जो है वो जातिवाचक संज्ञा है, तो ये हो गया संज्ञा पद। ठीक है, तो आपको ध्यान में रखना है, शब्द जो होते हैं, शब्द जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं, लेकिन पद जो होते हैं वो स्वतंत्र नहीं होते। जब शब्द व्याकरण के नियमों के अनुसार वाक्य में प्रयुक्त हो जाते हैं तब वे पद बन जाते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा आप जब डिक्शनरी पढ़ते हो, शब्दकोश, डिक्शनरी को क्या कहते हैं? शब्दकोश। शब्दकोश में शब्द पाए जाते हैं लेकिन पद नहीं पाए जाते। ठीक है, तो शब्दकोश में शब्द मिलता है और शब्दकोश में पद का प्रयोग नहीं होता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। ठीक है, तो आज हम कुछ प्रेजेंटेशन के माध्यम से हम देखेंगे और शब्द और पद में क्या अंतर है इसके बारे में हम अध्ययन करेंगे। ठीक है, शब्द और पद, शब्द शब्द मतलब ध्यान में रखिए, वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है। पद जब शब्द व्याकरण के नियमों के अनुसार वाक्य में प्रयुक्त होता है तब वे पद बन जाता है। तो हम आगे बढ़ते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर देखते हैं कि वर्णों का सार्थक समूह, वर्णों का समूह जिसका कोई सार्थक अर्थ हो वे शब्द कहलाते हैं। जैसे उदाहरण लिया हमने, भारत, नदी, मिट्टी, खेलना, ऐसे कई सारे शब्द। तो आपको ध्यान में रखना है कि वर्णों के सार्थक समूह से या वर्णों का समूह जिसका कोई सार्थक अर्थ हो वे शब्द कहलाते हैं। ठीक है, बहुत आसान है शब्द और पद, तो आपको ध्यान में रखना है।
ठीक है? कि वर्णों का वह समूह जिसका कोई सार्थक अर्थ हो, उसे शब्द कहते हैं। वैसे ही आप भारत, नदी और आपको ये भी ध्यान में रखना है कि परीक्षा में जब भी पूछा जाएगा कि शब्द शब्द का उदाहरण देते हुए उसकी परिभाषा बताइए तो आपको उदाहरण देना है और उसकी परिभाषा बतानी है। और अगर कहा गया कि शब्द का उदाहरण देते हुए उसे विस्तार से समझाइए तो आपको ध्यान में रखना है, पहले आपको ये उदाहरण लिखना है और इसके आधार पर आपको बताना है कि क्यों ये शब्द होता है, क्योंकि वर्णों का सार्थक समूह है, इसलिए ये शब्द है। ठीक है, आगे बढ़ते। तो आपको ध्यान में रखना है कि शब्द जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं। शब्द वर्णों का समूह होता है, शब्द का एक निश्चित अर्थ होता है और वर्णों के बाद शब्द ही किसी भाषा की सबसे छोटी इकाई है। शब्दों के द्वारा क्रिया या भावनाओं की अभिव्यक्ति की जाती है। जब शब्द और पद में अंतर पूछा जाएगा तब आपको ये ध्यान में रखना है कि शब्द कैसे होते हैं, स्वतंत्र, आप उसका प्रयोग स्वतंत्र रूप से कहीं भी कर सकते हैं। और शब्द को सदैव वर्णों के समूह में, वर्णों के समूह से शब्द बनता है और जो भी आप शब्द बनाते हो उसका एक निश्चित अर्थ होना चाहिए। आपको ऐसे नहीं कि आप किसी भी आ, कोई भी अक्षर लोगे उसे कहीं भी किसी भी स्थान पर रखोगे और उसका कोई अर्थ ही नहीं होगा तो वो निरर्थक हो जाएगा। ठीक है। और वर्णों के बाद, वर्ण भाषा की सबसे छोटी इकाई है, लेकिन वर्ण के बाद शब्द ही भाषा की सबसे छोटी इकाई है। किसी भी भाषा के लिए शब्दों का शब्दों का होना आवश्यक है। शब्दों के बिना हम किसी भी भाषा को नहीं बना सकते, ना तो उसका प्रयोग कर सकते हैं। फिर शब्दों के द्वारा क्रियाओं या भावनाओं की अभिव्यक्ति की जाती है। ठीक है, वो शब्द जो है आपकी भावनाओं को बताएंगे। तो अब हम ध्यान देंगे कि शब्द के दो प्रकार होते हैं, एक होता है विकारी और दूसरा होता है अविकारी। विकारी जिसे आप व्यय भी कहते हैं और अविकारी जिसे आप अव्यय कहते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि विकारी मतलब होता है जिन शब्दों में लिंग, वचन, काल, कारक के अनुसार परिवर्तन होता है उसे विकारी कहते हैं। अब यहाँ पर हम देखेंगे विकारी के भेद। आपने व्याकरण में पढ़ा है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। और अविकारी में आपने पढ़ा है क्रिया विशेषण, संबंध बोधक, समुच्चय बोधक, विस्मयादि बोधक और निपात। ठीक है, तो इस तरीके से शब्द के जब आप भेद पहचानोगे कि कैसे आप पहचानोगे कि शब्द में कितने भी, कितने कौन कौन से शब्द का प्रयोग आप पद में करते हो मतलब वाक्य में करते हो तो आपको ध्यान में रखना है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया। आप किसी भी संज्ञा या सर्वनाम, विशेषण, क्रिया में कभी भी कोई भी परिवर्तन कर सकते हो। जैसे मैंने कहा कि लड़का तो लड़का से लड़के बना सकते हो, लड़को बना सकते हो, लेकिन उसमें आप परिवर्तन नहीं कर सकते, ठीक है? पद पद में आपने यहाँ पर देखा कि जब शब्दों का प्रयोग किसी वाक्य में किया जाता है तो उसे शब्द ना कहकर पद कहते हैं। और शब्दों में यह परिवर्तन लिंग, वचन, कारक, काल, वाच्य इत्यादि के कारण होता है। तो जब शब्दों पर व्याकरण के नियम लगा दिए जाते हैं तो वो क्या कहलाते हैं? पद। <clears throat> आपको ध्यान में रखना है, जब शब्द का प्रयोग व्याकरण के नियमों के आधार पर वाक्य में किया जाता है तब वे पद कहलाता है, ठीक है। और वहाँ पर जो अविकारी हमने देखा था, तो अविकारी के आप कई सारे उदाहरण देख सकते हो। जैसे मैंने कहा कि हवा धीरे धीरे बह रही है, तो धीरे धीरे में कभी भी कोई भी परिवर्तन लिंग, वचन, कारक, काल के अनुसार नहीं होता, इसलिए उसे हम अविकारी कहते हैं। वैसे आपने संबंध भी पढ़ा है, तो उसी प्रकार से आपको ध्यान में रखना है, क्रिया विशेषण हो, संबंध बोधक हो, समुच्चय बोधक, और इसलिए, एवं, किंतु, परंतु, अरे अचानक, तो ये सारे, ये जो सभी शब्द है इसमें लिंग, वचन, कारक और काल के अनुसार कोई भी परिवर्तन नहीं हो सकता, ठीक है। अब हमने यहाँ पर पद के जो उदाहरण दिए हैं वो ध्यान में रखिए। वह खेलता है, वह क्या है? सर्वनाम पद है। अगर आपको पूछा गया कि इस वाक्य में पहचानिए, तो आपको पता तो है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, ये सब आपने बचपन से पढ़ा है, ठीक है। तो ये ध्यान में रखिए, वह खेलता है में वह क्या है? सर्वनाम पद है। सीता खेलती है, ठीक है। अब सीता खेलती है तो अब से कौन सा परिवर्तन हुआ? लिंग के आधार पर। बच्चे खेलते हैं वचन के आधार पर। तुम खेलने से होशियार बनोगे कारक के आधार पर। खेलने से, हम लोग खेल रहे थे, खेल रहे थे काल के आधार पर। तो आपको ध्यान में रखना है कि जब भी परिवर्तन होता है तो संज्ञा, सर्वनाम, लिंग, वचन, कारक और काल के आधार पर हम किसी भी वाक्य में परिवर्तन करते हैं, ठीक है। लड़का खेलता है और लड़की खेल रही है, तो लिंग के आधार पर हम बनाते हैं। तो आपको ध्यान में रखना है कि आपको ये ध्यान में रखना है कि हमने यहाँ पर देखा कि शब्द और पद, अब तक अभी तक हमने यहाँ पर देखा शब्द और पद। तो आपको फिर से ध्यान में रखना है, शब्द वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है। पद जब शब्द व्याकरण के नियमों के आधार पर वाक्य में प्रयुक्त हो जाता है, तब वे पद कहलाते हैं। शब्द में आपको ध्यान में रखना है कि शब्द जो होते हैं, आप जब भी उसका उदाहरण दोगे तो आप किसी भी एक शब्द का प्रयोग कर सकते हो, और जब आप पद का उदाहरण दोगे तो आप कोई भी एक वाक्य लिखिए और उस वाक्य में किसी भी एक शब्द को आप क्या करोगे, रेखांकित करोगे। जैसे सीता खेलती है तो सीता में सीता को आप रेखांकित कीजिए तो वो क्या कहलाएगा, पद। ठीक है। और इसके बाद आप सबसे महत्वपूर्ण जो है शब्द और पद में अंतर, तो आपको ध्यान में रखना है। शब्द स्वतंत्र होते हैं और पद वाक्य के अनुसार बदलते हैं। अगर उसमें लिंग होगा, लिंग परिवर्तन के आधार पर, अगर आप लड़के की बात कर रहे हो या लड़की की बात कर रहे हो, ठीक है, तो उसमें लिंग के आधार पर अपने आप ही उस वाक्य में परिवर्तन आपको दिखाई देगा। शब्दों पर व्याकरण के नियम नहीं लगते, पदों पर व्याकरण के नियम लगते हैं। तो आपको ये ध्यान में रखना है कि शब्द जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं और पद जो है वह वाक्य के अनुसार बदलते हैं। ठीक है, शब्दों पर व्याकरण का नियम नहीं लगाया जाता, क्योंकि किसी भी शब्द को आप स्वतंत्र लिख सकते हैं, उसमें कोई भी व्याकरण का नियम नहीं होता है। किसी भी स्थान पर आप किसी भी शब्द को लगा दें, लेकिन जब शब्द का प्रयोग आप पदों में करोगे तो आपको ध्यान में रखना है वो अपने आप ही व्याकरण के नियमों के आधार पर वाक्य में अपने आप दिखाई देता है, इसलिए उसे हम पद कहते हैं। ठीक है, तो आपको इस प्रकार से ये ध्यान में रखना है कि शब्द और पद, तो शब्द और पद में आप ध्यान में रखिए कि शब्द कैसे होते हैं। शब्द जो होते हैं वो स्वतंत्र होते हैं और पद जो होते हैं वह व्याकरण के नियमों के आधार पर वाक्य में प्रयुक्त होते हैं। शब्द वर्णों के सार्थक समूह को हम शब्द कहते हैं और इनका अपना ही अलग अर्थ होता है, वह व्याकरण के नियमों में बंधे नहीं होते और इसका प्रयोग शब्दकोश में किया जाता है। और जब इन्हीं सभी शब्दों का प्रयोग हम वाक्य में करते हैं, तो यहाँ पर हमने कुछ अलग-अलग वाक्य लिए हैं, तो उसमें ध्यान में रखिए कि जब हम इन शब्दों का प्रयोग किसी वाक्य में करते हैं तो वो अपने आप ही व्याकरण के नियमों के आधार पर बंध जाते हैं और व्याकरण के नियमों के आधार पर बंधने की वजह से ये स्वतंत्र नहीं होते। और जितना भी आपने पढ़ा है आज तक, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण, क्रिया, क्रिया विशेषण, समुच्चय बोधक, संबंध बोधक, विस्मयादि बोधक, निपात, इन सभी के आधार पर आपको हर एक वाक्य में अलग-अलग विकारी और अविकारी शब्द दिखाई देंगे, ठीक है। बच्चे विद्यालय जा रहे हैं, लड़की पढ़ रही है, तो आपको ध्यान में रखना है लिंग के आधार पर, लिंग के आधार पर परिवर्तन जो है यहाँ पर अपने आप ही हो रहा है, ठीक है। तो आपको ध्यान में रखना है, एक बार फिर से ध्यान रखिए कि वर्णों के सार्थक समूह से शब्द बनता है और पद जब शब्द का प्रयोग व्याकरण के नियमों के आधार पर वाक्य में किया जाता है तब वो पद कहलाता है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही, और आपके लिए मैं एक गृह कार्य दे रही हूँ जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है और परीक्षा में इस तरीके के प्रश्न ही पूछे जाएंगे। शब्द और पद में अंतर बताइए, ठीक है। शब्द और पद में अंतर बताइए, ये आपका प्रश्न है और इसमें आपको जितना भी मैंने अभी तक पढ़ाया है वो सभी पॉइंट कवर करने हैं। एक बार फिर से रिपीट करती हूँ। शब्द स्वतंत्र होते हैं, वर्णों के सार्थक समूह से बनता है, इसका प्रयोग शब्दकोश में किया जाता है, ठीक है। और इसके साथ आप उदाहरण दे दीजिए। उसके बाद पद जब आप बनाओगे तो पद में ध्यान में रखना है, पद का प्रयोग शब्दकोश में नहीं होता। पद जो होता है वह व्याकरण के नियमों के आधार पर वाक्य में प्रयुक्त होता है और शब्द में लिंग, वचन, काल, कारक के अनुसार हमेशा वाक्य में जो आपको परिवर्तन दिखाई देंगे वो उसके आधार पर दिखाई देते हैं। और जब भी आप बनाओगे पद का, पद पद के लिए जब आप एक उदाहरण लिखोगे तो आप हमेशा ध्यान में रखना कि जब आप वाक्य बनाते हो तो किसी भी एक शब्द को आप रेखांकित करना ना भूलें, ठीक है। धन्यवाद।